झाबुआ रतलाम लोकसभा सीट से चुनाव जीते बीजेपी के जी एस डामोर को लेकर सस्पेंस खत्म हो गया है। भाजपा प्रदेशाध्यक्ष राकेश सिंह ने ऐलान किया है कि डामोर सांसद बने रहेंगे और विधायक पद छोड़ेंगे। उनके इस ऐलान के साथ ही मंगलवार को झाबुआ विधानसभा सीट से जी एस डामोर ने इस्तीफा दे दिया है। अब यहाँ विधानसभा का उपचुनाव होना तय हो गया है। डामोर पूर्व मंत्री कांतिलाल भूरिया के बेटे विक्रांत को विधानसभा चुनाव में हराकर विधायक बने थे। इसके बाद झाबुआ रतलाम लोकसभा सीट पर उन्होंने कांतिलाल भूरिया को हराया भी था। पिता पुत्र दोनों को हराकर डामोर ने इलाके की राजनीति के समीकरण बदल दिए। डामोर के इस्तीफे के बाद भूरिया एक बार फिर अपने बेटे के टिकट के लिए सक्रिय हो गए हैं। डामोर ने विधायकी छोड़ने के फैसले के बाद कांग्रेस ने राहत भरी सांस ली है। इसकी वजह यह है कि 230 सदस्यों वाली विधानसभा में डामोर के इस्तीफे के बाद दो सौ उनतीस सदस्य बचेंगे और स्पष्ट बहुमत के लिए 115 सदस्य कांग्रेस सरकार के पास हैं। कांग्रेस के लिए ये राहत तब तक बनी रहेगी जब तक उपचुनाव नहीं हो जाता। ऐसे हालात में कांग्रेस सरकार को बाहर से किसी के समर्थन की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो 115 विधायकों का साथ बहुमत में होगी। जिला भाजपा अध्यक्ष ओम प्रकाश शर्मा ने ये भी बताया कि नवनिर्वाचित सांसद जी एस डामोर द्वारा कार्यकर्ताओं पर जन भावनाओं को महत्व देते हुए मंगलवार को प्रदेश भाजपा संगठन के परामर्श उपरांत झाबुआ विधायक के पद से अपना त्यागपत्र दे दिया है। वे अब झाबुआ रतलाम अलीराजपुर संसदीय क्षेत्र का सांसद के रूप में प्रतिनिधित्व करेंगे। तीनों जिलों के भाजपा पदाधिकारी एवं कार्यकर्ताओं ने डामोर के प्रति धन्यवाद ज्ञापित करते हुए कहा कि अब पूरे संसदीय क्षेत्र के समग्र विकास में उनकी सकारात्मक भूमिका के चलते तेजी से विकास कार्यों को साकारता प्राप्त होगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.